कुछ साल पहले की बात है, असम के एक गांव में एक परिवार रह रहा था। परिवार के सदस्यों में माँ, पिता और उनके बाल बच्चे हैं। एक बार की बात है, इस परिवार के बड़े बेटे को टाइफाइड हो गया। सही समय पर इलाज नहीं मिलने के कारण उसे दौरे पड़ने लगे। बेटे की माँ ने अपने पति से बेटे को अस्पताल ले जाने की बात कही, लेकिन गांव में तांत्रिकों का ऐसा जंजाल फैला था कि उनके पति इस बात पर राजी नहीं हुए। तांत्रिक को बुलाया गया। तांत्रिक ने कहा, उनके बेटे पर एक परी या डायन का साया है। उस परी ने उनके बेटे से सपने में शादी कर ली है और तीन दिन के भीतर अगर तांत्रिक को एक मोटी रकम नहीं दी गई तो वह डायन उनके बच्चे को मार देगी। माँ ने जब यह सुना तो घबरा गई। वह भले कक्षा पांच तक पढ़ी थी, लेकिन उन्हें पता था कि यह सब बातें बेबुनियाद होती है। वह अपने पति के सामने जिद कर बैठी और कहा कि बच्चों को डॉक्टर के पास लेकर जाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। उसकी जिद के आगे उनके पति को झुकना पड़ा। बेटे को अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टरों ने इलाज शुरू किए। फिर धीरे धीरे वह स्वस्थ होने लगे और फिर उस माँ ने ठान लिया कि वह नीम हकीम वह जादू टोना करने वालों के खिलाफ अभियान चलाएंगी। उन्होंने अपने गांव के लोगों को समझाया कि डायन या परी जैसा कुछ नहीं होता, यह सिर्फ अंधविश्वास है। धीरे धीरे गांव वाले उनसे सहमत होने लगे और उनका अभियान एक जिले से बढ़कर दूसरे जिले में पहुंच गया, फिर धीरे धीरे दूसरे राज्यों में भी। आदरणीय दोस्तों नमस्कार, मैं मनु। अभी अभी आपने सुना बिरुबाला राभा के जिंदगानी के कुछ अंश को। बीरूबाला राभा जिन्होंने कुप्रथा व अंधविश्वास के खिलाफ ऐसी जंग छेड़ दी कि एक समय ऐसा आया कि लोग उन्हें मारने के बारे में सोचने लगे, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और लोगों को इस अंधविश्वास के परिणाम से अवगत कराती रही। दोस्तों बताते चलूं कि उनके अभियान के कारण भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित भी किया।